नमस्कार, आप देख रहे हैं N20 LIVE। मैं आर रॉय आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। जैसा कि N20 LIVE की टीम अलग अलग पंचायतों में जाकर वहां के प्रत्याशियों से मिल रही है और उनका जो सोच है उस सोच को उस पंचायत के हर जनता तक पहुंचाने के लिए कार्य कर रही है। तो जैसा कि अभी हम मौजूद हैं सिवान सदर के चनौर पंचायत में, और चनौर पंचायत का एक इतिहास भी छिपा हुआ है, जुड़ा हुआ है आप लोग के साथ कि 20 साल से यहाँ के जो मुखिया हैं संजय सिंह, वर्तमान में अभी वही मुखिया थे, लेकिन इस बार के जो चुनाव है उनके लिए भी आसान नहीं है और जो यहाँ के प्रत्याशी लोग चुनाव लड़ रहे हैं उनके लिए भी आसान नहीं है। तो उसी में से एक मुखिया प्रत्याशी हैं चंद्रमा यादव जी। आइए इनसे हम जानते हैं कि इनका क्या सोच है, किस सोच के साथ ये चुनाव में आए हैं। है जैसा कि ये पाँच साल से ये इस मुखिया इस पंचायत से सरपंच भी रहे हैं, अभी जो पाँच साल बीता तो सरपंच के नाते जो भी इनको सेवा देना था वो सेवा किए हैं अपने पंचायत के लिए, और इस बार ये मुखिया के पद से नामांकन भी करा चुके हैं। तो आइए इनसे मिलवाते हैं। स्वागत है हमारे चैनल पे आपका।
आपका भी स्वागत है और स्वागत के साथ मैं पूरा ग्रामवासियों को प्रणाम, नमस्कार, आदाब करता हूँ।
तो जैसा कि चुनाव काफ़ी नज़दीक है, उनतीस तारीख को चुनाव है, सारे प्रत्याशियों का दौरा तेज हो चुका है, तो आपके चुनाव की तैयारी कहाँ तक पहुँच चुकी है?
देखिए, जैसा कि गांव का विकास का सवाल है, इसके पहले हम हम गांव के ग्राम सरपंच थे और पाँच साल तक अपने अच्छे ढंग से न्यायिक प्रक्रिया करते हुए इस गांव का सेवा किए। उसमें ग्राम कचहरी का संचालन किए।
तो
ग्राम कचहरी के माध्यम से जो भी केसेस था उसका निष्पादन किए, जिसमें डेढ़ सौ केस का हम निष्पादन किए और सिवान लोअर कोर्ट से जो भी ट्रांसफ़र मेरे पास केस आया था पंद्रह केस, जिसमें तेरह केस का निष्पादित करके और अपने प्रखंड में भेजे।
तो जैसा कि चुनाव तो नज़दीक है और चुनाव इतना आसान नहीं है किसी के लिए, ना आपके लिए ना जो वर्तमान में मुखिया थे उनके लिए, क्योंकि इस बार टक्कर तो होगा और खेला होगा चनौर पंचायत में, क्योंकि 20 साल का एक इतिहास छिपा हुआ, 20 साल से मुखिया उस पंचायत का बने हुए हैं। ये इस बार का चुनाव किसी के लिए आसान है, तो क्या लग रहा है कि आपके लिए चुनाव आसान है?
जी, एकदम आसान लग रहा है सर। बीस साल तक सेवा करने वाला आदमी और जो भी विकास हुआ है वो आप मेरे प्रखंड में, मेरे गांव में आप घूम ही रहे हैं। और जैसा कि स्थिति है कि कार्य जो भी हुआ है, टूटी फूटी सड़कें और बदहालत है, आदमी का बयां कर रही है, जिसके तहत हम चुनाव लड़ना आसान है।
तो जन आपका
गांव के जनता भी समझ रही है कि किस कि अब बदलाव का मूड में है कि इसको बदलाव किया जाए।
तो आप किस मुद्दा पे चुनाव लड़िएगा? बहुत सारे प्रत्याशी हैं, जनता को लुभाने के लिए तरह तरह के वादे कर रहे हैं, हम जीतेंगे तो ये करेंगे वो करेंगे, तो आपका मुद्दा क्या रहेगा? आप किस मुद्दा पे वोट मांग रहे हैं जनता से?
देखिए, हम हम अभी झूठा वादा, जो भी पहले चुनाव के पहले वादा होता है वो झूठा होता है, वो करके दिखाना होता है। आ, हमारा मुद्दा है कि शिक्षा विकास करेंगे। खुद हम पढ़े लिखे
व्यक्ति हैं।
व्यक्ति हैं और हम कोशिश करेंगे कि हर विभाग में हर तरह का सेवा अच्छा तरह से हम जनता को करके दिखाएँ और जनता भली भांति हमसे परिचित परिचित है, क्योंकि हम पाँच साल यहाँ पर सरपंच के पद पर रह करके सेवा दिए हैं और जो भी मेरा व्यक्तित्व है वो जनता से छिपा नहीं है।
सेवा।
और यहाँ पर प्रत्याशी हमारे पंचायत से पाँच प्रत्याशी यहाँ पर लड़ रहे हैं, अपने अपने भाग का फैसला कर रहे हैं। लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी लड़ाई और मुखिया जी और हमारे ही बीच रहेगी।
तो क्या मतलब जो मुखिया जी साहब की लड़ाई हो रही है तो क्या उम्मीद है कि इस पंचायत की जनता हर जाति हर मजहब के लोग आपके साथ जुड़ पाएंगे?
जी, हमारे यहाँ पर हम वैसा मैंने व्यक्ति हैं कि हर जाति से, हर धर्म के लोग से हम जुड़े हुए हैं और सामाजिक मिलजुल के न्यायिक संबंधी कार्य किए हैं। पाप ये समाज भी जान रही है कि चंद्रमा जी हर जाति से जुड़े हुए हैं।
तो ऐसा कि चुनाव आसान इसलिए नहीं होने वाला है क्योंकि पिछले बार तक जब चुनाव हुआ था चार बार तो उसमें जो मुखिया जी के विपक्ष में जो उठते थे वो इस बार चुनाव में वो खड़ा नहीं हो रहे हैं, मुखिया जी के समर्थन वो दे चुके हैं। तो क्या लग रहा है कि इस बार भी चुनाव वही होगा जो पिछली बार हुआ था?
देखिए, मुखिया का जो भी चुनाव होता रहा है आज से 20 बरस के पास, तो जो साथ में चुनाव उनके अगेंस्ट में लड़ते हैं और वही जाके साथ में खड़े हो जाते हैं।
हाँ।
ऐसी स्थिति आती है कि जो उनका अगेंस्ट करता है उन्हीं का हो जाता है, है और यही तोड़ने का काम करते रहते हैं और समाज को एक अलग है भटकाते रहते हैं। तो ऐसा हमारी
तो जैसा कि आज आप आज आप अगेंस्ट कर रहे हैं तो कहीं हो सकता है अगली बार जब चुनाव हो आप भी उनका सपोर्ट करने लगे।
ये तो समय बताएगा। और पाँच साल से तो हम मान लीजिए कि उनके साथ ही थे और हमारा वो जान रहे हैं, हम उनका जान रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं है।
हम्म।
लेकिन हम चुनाव चुनावी जनता इस बार मुझे पसंद कर रही है और देखिए अगर हो मैंने हम एक उभर के एक नया रूप में आएंगे, हैं, ये मेरा विश्वास है।
तो हमारे चैनल हमारे चैनल के माध्यम से चनौर पंचायत की जो भी जनता आपको देख रही है उस जनता से क्या अपील कीजिएगा उनतीस तारीख को जो वोटिंग है उसके लिए?
देखिए, इस सारे गांव के जनता अभी कोई भी बेवकूफ़ जनता नहीं है और पहले आज से जो 20 बरस पहले जनता थी वो जनता नहीं है। आज के नए जो भी नौजवान लड़के हैं इस बात को सब बात अच्छी भांति से जान रहे हैं कि समाज को क्या चाहिए और किस तरह के व्यक्ति को पसंद करती है और कैसा विकास करना है, किस तरह रहना है, किस तरह समाज का उत्थान होगा, ये समाज भली भांति जानती है।
तो जैसा कि हमारे साथ मौजूद है अभी चंद्रमा यादव जी, जो यहाँ से मुखिया की चुनाव लड़ने जा रहे हैं चनौर पंचायत से, और पाँच साल तक सरपंच की गद्दी पे ये जनता की सेवा भी दे चुके हैं। और इस बार चुनाव लड़ने का इनका एक ही मुद्दा है कि जो भी मतलब कमियां है पंचायत में उस कमी को मैं पूरा करूं और जनता का इनको समर्थन भी मिल रहा है, ऐसा इनका कहना है।
और इनका ये भी कहना है कि सभी जाति, सभी मजहब, सभी धर्म के लोग मेरे साथ चुनाव में हैं और चुनाव में आसानी से जीत रहा हूं। और लेकिन ये इस बात की वो ये मान रहे हैं कि इनकी जो लड़ाई है और किसी प्रत्याशी से नहीं है, जो वर्तमान में मुखिया से संजय सिंह, उन्हीं से इनकी लड़ाई, इनका साफ कहना है। ये तो समय बताएगा, एक तारीख आने वाला दिन बताएगा कि कौन जीतता है चुनाव, ये एक तारीख को तय होगा। तो ऐसे ही खबरों को देखने के लिए आप बने रहिए N20 LIVE पर। धन्यवाद।